हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vivek Singh Rathore है एंड मैं आपको इस वीडियो लेक्चर सीरीज़ के थ्रू पीएलएल पढ़ा रहा हूँ। पीएलएल में हम लोगों ने पहले बेसिक कॉन्सेप्ट भी देखा था, उसके बाद फिर पीएलएल का एप्लीकेशन फ्रीक्वेंसी सिंथेसाइजर की तरह, फ्रीक्वेंसी ट्रांसलेटर की तरह हम लोगों ने देखा। अब हम लोग कुछ और एप्लीकेशन आज देखते हैं। तो ये वाले वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं एफएसके का कैसे हम लोग डीमॉड्यूलेट करते हैं। तो पीएलएल को as a as a FSK demodulator की तरह आज हम लोग देखेंगे एप्लीकेशन उसका, डीमॉड DEMODULATOR, ठीक। तो यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। देखिए, एफएसके की कहानी अगर आप लोगों को याद होगी तो एफएसके की कहानी में ये था कि फ्रीक्वेंसी को शिफ्ट किया जाता था, कीइंग मतलब स्विचिंग किया जाता था, ठीक है। तो मतलब अगर वन है तो अपन हायर फ्रीक्वेंसी भेज देते हैं, ज़ीरो है तो अपन लोअर फ्रीक्वेंसी भेज देते हैं। तो आ, इस तरीके से वन और ज़ीरो को हम लोग भेजते थे। अब वही चीज़ रिसीव भी होगा, वन ज़ीरो मतलब हाई फ्रीक्वेंसी, कभी लो फ्रीक्वेंसी, कभी हाई कभी लो, ऐसे आते रहेगा हमारे पास, वन ज़ीरो डेटा रिसीव होता रहेगा। तो अब क्या करें, ठीक है। तो यहाँ पे मान लीजिए आपका एंटीना है, ठीक, यहाँ पे आपका एंटीना है जहाँ पे आपको कभी सिग्नल आ, मिल रहा है, लेट सपोज कि एफ वन कभी सिग्नल मिल रहा है, कभी आपको सिग्नल एफ टू मिल रहा है, ठीक है। हो सकता है हायर फ्रीक्वेंसी, कोई हो सकता है लोअर फ्रीक्वेंसी यहाँ से मिल रहा होगा, ठीक। यहाँ से आपको सिग्नल मिला, ठीक। अब आप क्या करते हैं, इसको आप पास करा देते हैं किसके साथ, फेस डिटेक्टर के साथ, ठीक है। तो फेस डिटेक्टर हो गया, फेस डिटेक्टर। फेस डिटेक्टर के पास दो इनपुट चाहिए होता है, तो यहाँ से एक फ्रीक कोई भी सिग्नल, कभी एफ वन आ रहा होगा कभी एफ टू आ रहा होगा, वो सिग्नल यहाँ पे आएगा। हाँ, इसको दूसरा जो इनपुट चाहिए होगा वो इसको यहाँ से मिल जाएगा वी सी ओ के साथ। V C O voltage control oscillator, मतलब यहाँ से जो वोल्टेज आया होगा उसको वो फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट कर देगा, तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। हो सकता है लेट सपोज अब अच्छा दो फ्रीक्वेंसी यहाँ पे आ रहा है, तो या वी सी ओ का काम भी है कि दो बार दो अलग अलग फ्रीक्वेंसी जनरेट कर सके, जिससे वो कंपेयर कर पाए, डिटेक्ट कर पाए, मिक्स कर पाए। तो लेट सपोज यहाँ पे एक बार वोल्टेज आ रहा होगा वी सी वन, एक बार वोल्टेज आ रहा होगा वी सी टू, मतलब एक बार आ, कभी उसको एफ वन के लिए अगर करना होगा तो यहाँ वोल्टेज आएगा वी सी वन, जिसके बेसिस पे ये एक फ्रीक्वेंसी जनरेट करेगा, और एक बार वी सी टू करेगा जिसके बेसिस पे यहाँ पे कोई और फ्रीक्वेंसी जनरेट होगा। फिर फेज डिटेक्टर से हम लोग जब पास कराते हैं तो हम क्या करते हैं, लो पास फिल्टर से पास करा देते हैं। लो पास फिल्टर क्या करता है कि उस पर्टिकुलर कम फ्रीक्वेंसी को पास करने देता है जो उसकी ज़रूरत है। मतलब यहाँ से अगर एफ वन आया होगा, यहाँ से कोई फ्रीक्वेंसी आई होगी, उससे आ, उसमें कंपैरेटर की तरह या मिक्सर की तरह वो डिटेक्ट करेगा और F one minus F V C O या F two minus F V C O जो भी होगा उसका वो फ्रीक्वेंसी को माइनस करके या प्लस दोनों आएंगे यहाँ पे फेज डिटेक्टर में, और उसके माइनस वाले कंटेंट को ही लो पास फिल्टर पास करेगा, ठीक है। यहाँ से आप एम्पलीफायर ले सकते हैं अगर आप चाहें तो। तो यहाँ से एम्पलीफायर देखिए, ये इतना अगर आप देखेंगे, इतने को अगर आप VCO से पास करा देते हैं तो ये एक PLL है जो हम लोग अभी तक देखे हैं। बेसिकली PLL यही होता है, फेज डिटेक्टर होता है, low pass filter, amplifier, VCO, और ये जब एक लॉक कंडीशन में आ जाता है तो जो भी फ्रीक्वेंसी होता है वो इसके बराबर हो जाता है FVCO के, यही तो PLL है। तो यहाँ तक तो हम लोग क्या कर सकते हैं, ये वाली जो फ्रीक्वेंसी हो यहाँ तक आ सकती है लॉक कंडीशन में, ये FVCO जो है वो इस फ्रीक्वेंसी को मैच कर सकती है। अच्छा, और यहाँ पे वोल्टेज, अब बेसिकली वोल्टेज ही आ रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे दो वोल्टेज आएगा क्योंकि दो बार दो अलग-अलग फ्रीक्वेंसी है तो दो अलग-अलग वोल्टेज होगा, और वो दो अलग-अलग वोल्टेज के बेसिस पे ही यहाँ पे हम लोग दो अलग-अलग फ्रीक्वेंसी जनरेट करेंगे VCO की, जो इससे मैच करेगा, ठीक है। अब क्या करें, लेकिन यहाँ तो दो दो ठोक हैं, तो अपन क्या करते हैं, इसको कंपैरेटर से पास कराते हैं, कंपैरेटर से। तो कंपैरेटर को थोड़ा सा दूर बना देते हैं, कंपैरेटर, कंपैरेटर, ठीक है। और कंपैरेटर में क्या करते हैं, इसी का ना आउटपुट को हम लोग क्या करते हैं, लो पास फिल्टर से पास कराते हैं, लो पास फिल्टर, और फिर कंपैरेटर को देते हैं, ठीक। मतलब आप देखिए क्या बात हो रही है, ये इनपुट और इससे भी और कम इनपुट, ठीक, लो पास फिल्टर से अपन पास कराते हैं, और इसको क्या करते हैं हम लोग एक कंपैरेटर में क्या होता है कि कंपेयर, दोनों चीज़ों को कंपेयर करता है, तो एक को हम लोग क्या है रेफरेंस की तरह सेट कर देते हैं। मतलब मान लीजिए अगर हम लोग एक को पाँच सेट कर दिए तो नीचे जो भी वैल्यू आएगी वो पाँच से ज़्यादा है तो वन दे दो, पाँच से कम है तो ज़ीरो दे दो। वैसे ही एक रेफरेंस के लिए हम लोग यहाँ से इसको लो पास फिल्टर से पास करा देते हैं, जिससे वो आपका जो कंट्रोल वोल्टेज है वो इन बिटवीन हो, मतलब इन दोनों के बीच का वी सी वन और वी सी टू का जो मिड आधा होगा वो यहाँ पे हम लोग रखेंगे, ठीक है, लो इसमें इसका आउटपुट, और ये कंपैरेटर क्या करेगा, इसको कंपेयर करके आउटपुट देगा, ठीक। तो अब देखिए इसमें आपको मैं ऐसे ही बताता हूँ कि let first consider that there are two frequency जो आ रहा है यहाँ पे, एफ वन जो कि आप मान लीजिए जीरो को रिप्रेजेंट कर रहा है, एफ टू आप वन को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर PLL लॉक कंडीशन में है, if PLL is in lock condition, ठीक है, दोनों केस में, चाहे एफ वन आए चाहे एफ टू केस आए, ये लॉक कंडीशन में है, ठीक है। तो ये जो VCO है, ये इसका जो कंट्रोल वोल्टेज है, ठीक है, ये आपका किसको दिया जाएगा, फेज डिटेक्टर को दिया जाएगा, ठीक। तो ये वी सी वन जो है वो क्या होगा, बेसिकली वी सी वन की अगर वैल्यू देखा जाए तो वी सी वन होगा आपका जो भी, मान लीजिए एफ वन होगा तो एफ वन के लिए है माइनस आपका जो एफ ओ आप यहाँ पे देंगे, F O divided by K V, ठीक है, जो आपका, क्योंकि एफ ओ ही यहाँ पे आ रहा होगा के वी। वी सी टू क्या होगा भाई, जो भी एफ टू आ रहा होगा, एफ टू फ्रीक्वेंसी, ठीक है, एफ टू फ्रीक्वेंसी माइनस आपका भाई यहाँ से एफ ओ गया है तो एफ ओ आएगा, ठीक है, डिवाइडेड बाय के वी, ठीक। तो यहाँ पे जो कंट्रोल वोल्टेज जनरेट करना है, जिसके बेसिस पे voltage control oscillator frequency generate करेगा, वो आपका वी सी वन और वी सी टू होगा। तो ये आपका जनरेट हुआ एफ वन एफ टू से यहाँ पे, ठीक। अब डिफरेंस देखिए, दोनों एक वी सी वन है एक वी सी टू है, दोनों का जो डिफरेंस होगा, difference in the difference between two control voltage, ठीक, difference between two control voltage अगर अपन निकालें तो दोनों के बीच में अगर अपन निकालें तो आपको पता चल जाएगा F two minus F one by K V. अगर आप इन दोनों का डिफरेंस निकालें तो आपको मिल जाएगा F two minus F one by K V, ठीक। ये है आपका difference between two control voltage. तो यहाँ से क्या होगा कि इन दोनों के बीच में एक डिफरेंस आएगा, इस कंट्रोल वोल्टेज का ये डिफरेंस होगा, ठीक। और इस डिफरेंस के बेसिस पे क्या करेंगे अपन, यहाँ पे इन दोनों के मिड वे अपन लेंगे V C one V C two के बीच बेसिस पे इस पे, तो इसका जस्ट आधा होगा, वी सी वन भी नहीं वी सी टू भी नहीं, उसका आधा यहाँ पे। और कंपैरेटर क्या करेगा, कंपेयर करने की कोशिश करेगा। तो रेफरेंस वोल्टेज जो कंपैरेटर को मिलेगा, रेफरेंस वोल्टेज जो कंपैरेटर को मिलेगा वो एडिशनल लो पास फिल्टर से मिलेगा और वो एडजस्टेड होगा mid way between V C one and V C two. तो वी सी वन और वी सी टू के बेसिस पे अपन यहाँ पे कंपैरेटर आउटपुट दे देगा जीरो या फिर वन। तो अल्टीमेटली यही तो हमको चाहिए था, फ्रीक्वेंसी शिफ्ट कीइंग का डिमॉडुलेट करना है अपन को। तो डिमॉडुलेशन के लिए हम लोगों को F1 के लिए अलग चीज़ें, F2 के लिए अलग, हम कैसे पता चल पाएगा इसी तरीके से। तो ये था हमारा FSK demodulator का सिग्नल, या PLL को हम लोग FSK demodulator की तरह कैसे यूज़ कर पाए। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए tata bye bye, see you, have a good day, और कुछ और एप्लीकेशन देंगे।